हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे और हम सब भी बिल्कुल ठीक है। आज का ये ब्लॉग्स मैंने सुबह आठ बजे स्टार्ट किया है और अभी मैं चाय बनाने के लिए आई थी और गैस पर जब मैंने चाय बनने के लिए रखी तो गैस मेरी जली ही नहीं। फिर मैंने चेक किया तो देखा कि सिलेंडर तो बिल्कुल ही खाली हो चुका है। और अभी सात बजे मैंने जब गर्म पानी किया था तब गैस बिल्कुल अच्छी जल रही थी। लगता है बस इतनी ही गैस थी कि मेरा पानी ही गर्म हुआ था उसमें। और फिर अब दोबारा से मैंने जलाई तो ये जली ही नहीं। शुक्र है मेरा सिलेंडर पहले से ही भरा हुआ रखा था, तो इसलिए अब सुबह सुबह का टाइम है, वरना एजेंसी भी नहीं खुलती है। तो मैं सिलेंडर को चेंज कर लेती हूँ और फिर मैं चाय बनाऊँगी। तो फ्रेंड्स, सिलेंडर चेंज करने के बाद मैंने अपनी चाय बनने के लिए रख दी थी और चाय मेरी अब बन के तैयार हो चुकी है। तो आप भी आ जाइए और हमारे साथ बैठकर चाय पी लीजिए और चाय पीने के बाद फिर मैं अपने काम की स्टार्टिंग करूँगी। फ्रेंड्स, चाय पीने के बाद अब मैं यहाँ पर ये जो शैम्पू के पाउच हैं जो कि मैं कल लेकर आई थी, इन सबको ये वॉल हैंगिंग लगे हुए हैं, इनमें लगा दूँगी। और ये वॉल हैंगिंग मैंने खुद से ही बनाए हुए हैं। और फ्रेंड्स, क्या होता है कि जैसे छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, इनको अगर हम अलमारी वगैरह में रख देते हैं तो ये इधर-उधर मिक्स हो जाती हैं और फिर मिलती नहीं है, क्योंकि अलमारी में काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। तो इसलिए मैं जो भी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं और बार-बार जिनकी ज़रूरत होती है तो मैं इस तरह से वॉल हैंगिंग बना के रखती हूँ और उनमें रख देती हूँ। तो जब से किसी को ज़रूरत होती है तो सबको पता होता है कि यहाँ पर रखी हुई, तो सबको आसानी से मिल जाती है, कोई भी ढूंढने में प्रॉब्लम नहीं आती है। तो मैं ये सारे शैम्पू के पाउच अभी इसमें लगा देती हूँ। फ्रेंड्स, से मैंने अपना सब सामान समेट के रख दिया है। सारी बेडशीट मैंने झाड़ के बिछा दी है और अब मैं यहाँ पर झाड़ू लगा रही हूँ। पूरे घर में झाड़ू लगाने के बाद जो चाय के झूठे बर्तन हैं मैं वो साफ़ करूँगी और बर्तन साफ़ करने के बाद फिर मैं खाना बनाने की तैयारी करूँगी। तो मैं अभी फटाफट झाड़ू लगा लेती हूँ और फिर आपसे किचन में मिलती हूँ।
तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर दाल को बना रही हूँ क्योंकि किचन में आने के बाद सबसे पहले मैंने चाय वाले बर्तन साफ़ किए, उनको उनकी जगह पर लगाया, फिर मैंने प्याज, टमाटर और हरी मिर्च को काट लिया था और दाल को मैंने झाड़ू लगाने से पहले ही धो के और भिगो के रख दिया था। तो अब सबसे पहले मैं दाल में छोंक लगाऊँगी, फिर दूसरे चूल्हे पर चावल के लिए पानी उबलने के लिए रख दूँगी। जब तक चावल के लिए पानी उबलेगा तब तक दाल में तीन सीटी आ जाएँगी। तो दाल को उतार कर मैं एक तरफ रख दूँगी और फिर चावल धो के मैं पानी में डाल दूँगी। धीरे धीरे जब तक मेरे चावल पकेंगे तब तक मेरी ये दाल ठंडी हो जाएगी, क्योंकि फ्रेंड्स गर्मी बहुत ही ज़्यादा है। ऐसे में दाल और चावल जब दोनों ही गर्म होंगे तो फिर खाने के बाद और ज़्यादा गर्मी लगेगी। तो इसलिए आज मैंने दाल को पहले बना दिया है, तो मैं किचन के काम को कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, अपने सब काम से फ्री होने के बाद अब मैं नीटिंग करने के लिए बैठ गई हूँ, क्योंकि ये जो बोलेरो जैकेट मैंने नीटिंग कोर्स चैनल पर सिखानी शुरू की हुई है, आज इसके पार्ट नंबर तीन की वीडियो मुझे कंप्लीट करनी है। तो इसलिए अभी इसका थोड़ा सा पार्ट बनना बाकी है, तो इसे अब मैं कंप्लीट करूँगी और शाम की चाय पीने के बाद फिर मुझे इसकी वीडियो बनानी है। तो अभी मैं इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर लेती हूँ और फिर उसके बाद मैं नहाने के लिए जाऊँगी। तो फ्रेंड्स, अब ये शाम साढ़े चार बजे का टाइम है और अभी हम यहाँ दोनों बैठ के चाय पी रहे हैं। चाय पीने के बाद बोलेरो जैकेट के पार्ट नंबर तीन की वीडियो को मैं कंप्लीट करूँगी और वीडियो बनाने के बाद फिर शाम के काम का टाइम हो जाएगा। तो फिर अपने शाम के काम से फ्री होने के बाद फिर मैं आप सबके साथ बैठकर थोड़ी सी देर के लिए बात करूँगी। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल ठीक होंगे और अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे और सुरक्षित होंगे। और फ्रेंड्स, नीटिंग कोर्स चैनल पर जो बोलेरो जैकेट मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखानी शुरू की हुई है, आज उसके पार्ट नंबर थ्री की वीडियो भी मैंने बना करके कंप्लीट कर ली है। तो जैसे ही मैं ब्लॉग की वीडियो अपलोड करूंगी, इसके साथ ही नीटिंग कोर्स चैनल पर जैकेट के पार्ट थ्री की वीडियो भी मैं अपलोड कर दूंगी। तो आप में से किसी को भी जैकेट का पार्ट थ्री देखना हो तो आप नीटिंग कोर्स चैनल पर जाकर उसे देख सकती हैं। और फ्रेंड्स, पार्ट थ्री कंप्लीट होने के बाद जैकेट की जो लुक आई है वो कुछ इस तरह से आई है। ये देखिएगा, मैं आपको दिखा देती हूँ।
ये देखिए, इस तरह से इसकी ये लुक आई है। तो आपको इस जैकेट की ये जो लुक है ये कैसी लगी आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, इसके पार्ट चार में मैं आपको इसमें क्रोशिए से वर्क करना बताऊंगी। ये देखिए, यहाँ से लेकर और इसके और बैक गले से, फिर इसके यहाँ और फिर बैक पार्ट से करते हुए यहीं पर आकर उसका एंड हो जाएगा। और ये जो बाजू है इसमें भी हमने पूरे राउंड में क्रोशिए से वर्क करना है। तो इसके पार्ट चार में मैं आपको क्रोशिए से वर्क करना बता दूंगी। और फ्रेंड्स, अगर आप अपनी मर्जी से इसे बनाकर अपने हिसाब से कोई भी वर्क बनाना चाहती हैं तो क्रोशिए से आप इसमें बना सकती हैं, यहाँ पर आपकी अपनी चॉइस होगी। और दूसरा फ्रेंड्स, इसमें जैसे कि हमने इस कलर से बनाया है तो सेम कलर से ही हम इसमें वर्क कर सकते हैं। और अगर आप चाहो तो कोई भी लाइट कलर की ऊन ले लीजिएगा, जैसे ये थोड़ा सा डार्क है तो हम इसके साथ वाइट या क्रीम कलर की ऊन लेके और इसमें हम क्रोशिए से वर्क कर सकते हैं। तो इसकी जो लुक आएगी वो बहुत ही सुंदर आएगी। और फ्रेंड्स, अगर आप इसे जेंट्स के लिए या बॉयज़ के लिए बना रही हैं तो आप इसे इस तरह से ओपन छोड़ दीजिएगा वर्क करने के बाद। और अगर जैसे गर्ल्स के लिए या अपने लिए बना रही हैं तो आप इसे वर्क करने के बाद यहाँ पर कोई भी फैंसी ब्रोच लगा सकती हैं, या फिर डोरी बनाने के बाद उसमें थोड़े मोटे मोटे से पोम पोम बनाकर लगा दीजिए और उसके बाद हम इसे यहाँ से जॉइंट कर देंगे तो इसकी लुक बहुत ही सुंदर आएगी। और फ्रेंड्स, ये जो जैकेट का साइज़ है वैसे मैंने 12 से 14 साल की एज के बच्चों के लिए बनाया है और पहनने को इसे मैं भी पहन सकती हूँ, क्योंकि ये जो जैकेट होती है ये हमारे यहाँ हाफ कमर तक होती है, ज़्यादा नीचे तक नहीं होती है। और फिर ओपन भी होती है तो इसे कोई भी पहन सकता है, तो इसके साइज़ में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। तो इसमें जो ऊन लगी है फ्रेंड्स, अभी तक इसमें सिर्फ 200 ग्राम ऊन लगी है और जो क्रोशिए से वर्क होगा वो 20 से 25 ग्राम ऊन इसमें लग जाएगी। फिर वो वर्क के ऊपर भी डिपेंड करेगा कि कौन इसमें कैसा वर्क करना चाहता है, तो जैसा वर्क होगा उस हिसाब से इसमें ऊन लग जाएगी। तो अभी तक जो लगी है इसमें थ्री प्लाई ऊन के जो है दो गोले लगे हैं, तो यानी इसमें 200 ग्राम ऊन अभी तक लगी है। और मेरी एक सब्सक्राइबर है प्रीति रावल, जो कि मतलोडा से है, उनकी दिली ख्वाहिश है कि आप अपने चैनल पर मेरा नाम लीजिएगा। तो प्रीति जी, मैं आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। आप बहुत ही प्यारी हो और आपके जो कमेंट्स होते हैं वो बहुत ही प्यारे होते हैं। तो मैं आपको और आपके बेटे दोनों को दुआएं देती हूँ कि आपको और आपके बेटे को जीवन में सारी खुशियाँ मिलें और आपका बेटा पढ़ लिख के बहुत बड़ा आदमी बने। और मेरी एक सब्सक्राइबर ने कमेंट्स किया था कि दीदी मैं YouTube पर आना चाहती हूँ, तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा। तो फ्रेंड्स, YouTube पर आने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। एक तो आपकी जो आईडी बनी हुई है उसी पर आप अपने चैनल को बना लीजिएगा।
और चैनल बनाने के बाद फिर आप उसमें वीडियो बनाइए, अपने हिसाब से बनाइए जो आप बनाना चाहती हैं। अगर आपके अंदर कोई टैलेंट है जैसे बुनाई का, कढ़ाई का या सिलाई का, तो आप उस तरह की वीडियो बनाइएगा। अगर आप ब्लॉग बनाना चाहती हैं तो आप ब्लॉग बनाकर डाल सकती हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। तो आप अपनी वीडियो बनाइए और उस पर अपलोड कीजिएगा। तो इसमें ज़्यादा मतलब कुछ पढ़े लिखे की भी ज़रूरत नहीं होती है कि इसमें पढ़ाई लिखाई की ही आवश्यकता होती है, नहीं। इसमें सिर्फ आपको जो YouTube का काम है वो करना आना चाहिए, जैसे कि चैनल बनाना है, वीडियो बनानी है, अपलोड करनी है, तो इस तरह के काम आपको करने आने चाहिए। बस इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि मैं भी सिर्फ प्लस टू तक ही पढ़ी हूँ और मेरे टाइम में तो जब प्लस टू होती थी तो हरियाणा बोर्ड से, और इंग्लिश तो उस टाइम पर बहुत ही वीक सबकी होती थी, क्योंकि छठी क्लास से इंग्लिश स्टार्ट होती थी और फिर हम टेंथ तक जाते थे, तो तब जाकर हमें ढंग से ए बी सी डी या फिर वर्ड जोड़ने आते थे, तो ऐसे ही हम सब पास हो जाते थे। तो इसी वजह से हमारी जो इंग्लिश है वो बहुत ही वीक है। तो आजकल के जो बच्चे होते हैं तो स्टार्टिंग से ही उन्हें इंग्लिश स्कूल में डाला जाता है, तो उनकी जो इंग्लिश पर पकड़ होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। तो मेरे को तो यहाँ तक जो लेकर आए हैं मेरे बच्चे लेकर आए हैं, क्योंकि इसमें चैनल बनाना या जो एक्स्ट्रा इसके काम होते हैं वो सब मुझे नहीं आते हैं, तो मेरे बच्चे करके देते हैं। तो आप इसमें ये सब सीख लीजिएगा कि चैनल कैसे बनाना है, हाँ वीडियो अपलोड कैसे करनी है वो मुझे आता है, क्योंकि मेरे बच्चों ने सिखा दिया था वीडियो अपलोड करना। और चैनल जैसे मोनोटाइज हो जाता है तो उसके बाद फिर चैनल पर ऐड खुद से लगानी होती हैं, तो ऐड इसमें लगानी है। और फिर नीटिंग के जब मेरे चैनल थे तो मुझे जो है एडिटिंग करना नहीं आता था, क्योंकि क्या होता था नीटिंग की वीडियो के पार्ट बनते थे तो मैं बच्चों को दे देती थी, तो मेरे बच्चे एडिट करके मुझे दे देते थे। लेकिन जब मैंने ब्लॉग का चैनल स्टार्ट किया है तो इसमें मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी कि मैं बच्चों के पास जाऊं और वीडियो की एडिटिंग करवाऊं, फिर मुझे वॉइस ओवर करना पड़ता था, तो कभी वो कम हो जाता था तो कभी वो ज़्यादा हो जाता था। तो इस हिसाब से मैं उसमें काम करने में बहुत ही दुखी हो गई थी। फिर मैंने अपने बच्चों से कहा कि बेटा मुझे एडिटिंग करना खुद से सिखा दो, तो फिर मैंने खुद से अपनी वीडियो एडिटिंग करना सीख लिया। तो आप ये सब सीख लीजिएगा, बहुत ही आसान ये काम है, इसमें कोई भी कुछ मुश्किल नहीं है। तो इसमें कोई भी YouTube पर आ सकता है। आप में से कोई भी जो भी ये चाहती है कि मैं YouTube पर आना चाहती हूँ तो आप आ सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर ना पढ़े लिखे की आवश्यकता है ना किसी डिग्री की आवश्यकता है। यहाँ पर सिर्फ आपके अंदर एक हुनर होना चाहिए, एक टैलेंट होना चाहिए, तो आप यहाँ पर काम कर सकती हैं। क्योंकि YouTube एक ऐसी कंपनी है जो हमें घर बैठे काम देती है। यहाँ से हमें दौलत शोहरत सब कुछ मिलती है। मैं ये नहीं कहूँगी कि यहाँ से हमें पैसा नहीं मिलता है, मिलता है, हमारे काम के हिसाब से यहाँ पर पैसा भी मिलता है। लेकिन फ्रेंड्स ये नहीं होता है कि हमने वीडियो डाली और हमें पैसे मिलने शुरू हो जाते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है।
यहाँ पर जब हम चैनल बनाते हैं तो उसके बाद हमें एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे करने होते हैं और चार हज़ार घंटे का जो इसमें टारगेट होता है वो पूरा करना होता है। तो वो सब पूरा करने के बाद फिर चैनल मोनोटाइज होता है तो वन वीक उसमें लग जाता है। फिर चैनल मोनोटाइज होने के बाद जो आपकी वीडियोज़ पर व्यू जाएंगे उस हिसाब से आपकी जो इनकम है वो आएगी। और फिर उसके ऊपर जो ऐड आती हैं वो ऐड भी डिपेंड करती है कि वो किस क्वालिटी की है, कितनी है, तो उसी हिसाब से हमको पॉइंट मिलते हैं। तो ये तो नहीं होता है कि चैनल मोनोटाइज हो गया है और मोनोटाइज होने के बाद सीधा हमें पेमेंट मिलनी शुरू हो जाती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। और हर महीने पेमेंट मिल जाए ये भी ज़रूरी नहीं है। सबसे पहले तो चैनल मोनोटाइज होने के बाद हमें जो है ग्यारह डॉलर इकट्ठे करने होते हैं। और ग्यारह डॉलर ये नहीं होता है कि हमारी जो चैनल ने टोटल कमाई की होती है वो होते हैं, नहीं, ग्यारह डॉलर वो होने चाहिए जो कि मतलब YouTube अपने काट के और हमारे अपडेट करेगी, वो ग्यारह होने चाहिए, तब हम अपने चैनल के लिए पिन अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह की जो है वीडियो बनाने के लिए बातें होती हैं जिनको हमें ध्यान में रखना होता है, तो यही सब हमारे काम आती हैं। हाँ, वीडियो कैसे एडिट करते हैं इसके लिए मैं एक वीडियो बनाकर डालूंगी क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा है। मेरी एक और सब्सक्राइबर है, उन्होंने भी मुझे कमेंट्स किया था कि दीदी आप वीडियो किस तरीके से एडिट करती हैं, आप हमें ज़रूर बताइएगा क्योंकि मुझे प्रॉब्लम हो रही है। तो मैंने सोचा है कि मैं जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा तो वीडियो किस तरीके से मैं फ़ोन में एडिट करती हूँ तो वह मैं आप सबको सिखा सकूँ ताकि आप सबके भी काम आ सके और आप सब भी YouTube पर आकर के काम कर सके। तो आप में से कोई भी YouTube पर आ सकती हैं और चाहे आप दस पढ़ी हो, बारह पढ़ी हो, बी ए एम ए जहाँ तक पढ़ी हो, कोई टेंशन नहीं है कि हमें यहाँ पर पढ़ाई लिखाई की ज़रूरत होगी। तो आप में से कोई भी YouTube पर आ सकती है। और वीडियो एडिट कैसे की जाती है मैं इसके लिए एक वीडियो बनाऊंगी और इसके लिए मुझे बच्चों से हेल्प लेनी पड़ेगी क्योंकि वीडियो एडिटिंग की जो वीडियो बनेगी वो मैं अकेले नहीं बना सकती हूँ, उसमें मुझे अपने बच्चों की हेल्प लेके और फिर मैं एक ऐसी वीडियो तैयार करूँगी जिसे देख करके आप आसानी से वीडियो एडिट करना सीख जाएंगे। तो फ्रेंड्स आज के व्लॉग्स में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।